Audio Jungle.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ गए हैं CRPF paramedical staff trade सफाई कर्मचारी के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Trade Questions, जो कि आपके किसी भी Tradesman Safai Karmchari की भर्ती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास साबित होने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो का थर्टी सेवनवा पार्ट है। अगर आपने इससे पहली वीडियोज़ को अभी तक नहीं देखा है तो आप उन सभी वीडियोज़ को देख लीजिए। उन सभी वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप उन सभी वीडियो को यहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, वह रोग जो संक्रमित और स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क से हवा और पानी के माध्यम से नहीं फैलता है, कौन सा रोग कहलाता है? तो दोस्तों, थोड़ा समझिए इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया है, मतलब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया वह रोग जो संक्रमित और स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क से हवा और पानी के माध्यम से नहीं फैलता है, जो नहीं फैलता उसे हम क्या कहते हैं, वो कौन सा रोग कहलाता है? तो हमारे सामने चार ऑप्शन हैं दोस्तों। हर हर क्वेश्चन के नीचे आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें से आपको इसका राइट आंसर चूज करके आपको हमें कमेंट में बताना होगा। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसके ऑप्शंस। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए संक्रामक रोग, ऑप्शन बी गैर संक्रामक रोग, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो भी रोग, जो संक्रामक रोग जैसे कि स्वस्थ व्यक्ति हो उसके संपर्क से हवा पानी के माध्यम से वो रोग नहीं फैलता, उसे हम गैर संक्रामक रोग कहते हैं। और संक्रामक रोग किसे कहते हैं ये मैंने आपको कल की वीडियो में बताया है, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि गैर संक्रामक रोग और संक्रामक रोग किसे कहते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, जो रोग शौच में जीवों के सं-, संक्रमण से फैलता है उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन में आपसे पू-, क्या पूछा गया है, जो रोग शौच मतलब शौचालय में जीवों के संक्रमण से फैलते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है, उन रोगों को मतलब किस नाम से जाना जाता है। तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए संक्रामक रोग, ऑप्शन बी गैर संक्रामक रोग, option C A and B दोनों, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संक्रामक रोग। जो रोग शौच में जीवों के संक्रमण से फैलते हैं उन्हें हम संक्रामक रोग बोलते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से रेबीज किससे जनित रोग है? मतलब कि जो हमारा ऑप्शन है इनमें से रेबीज किससे जनित रोग होता है? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए वायु जनित रोग, ऑप्शन बी पानी से पैदा होने वाला रोग, ऑप्शन सी यौन रोग या फिर ऑप्शन डी पशु जनित रोग। तो दोस्तों जो हमारा रेबीज रोग होता है वो किससे जनित होता है, मतलब किससे पैदा होता है, किससे उसकी <clears throat> किससे उसको जनित किया जाता है, तो ये इसमें पूछा गया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो रेबीज होता है ये हमारा पशु जनित रोग होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सामान्य जुकाम, इन्फ्लुएंजा, खसरा, क्षय रोगी किसके जनित रोग हैं? मतलब ये सभी जो आप, आपके रोग दिए गए हैं ये किससे जनित रोग होते हैं? जैसे सामान्य जुकाम हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, खसरा हो गया, क्षय रोग मतलब जिसे हम टीबी बोलते हैं वो हो गया, ये किससे जनित रोग होते हैं? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए वायु जनित रोग, ऑप्शन बी पानी से पैदा होने वाले रोग, ऑप्शन सी यौन रोग या फिर ऑप्शन डी पशु जनित रोग। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सामान्य जुकाम, इन्फ्लुएंजा, खसरा, टीबी जिसे हम क्षय रोग बोलते हैं टीबी को, ये सभी वायु जनित रोग होते हैं, वायु से फैलने से ये रोग हो जाते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हैजा, टाइफाइड, टाइफाइड को जिसे हम आंत्र ज्वर भी बोलते हैं, या तो टाइफाइड बोल सकते हैं, आंत्र ज्वर बोल सकते हैं। हैजा, टाइफाइड, हेपेटाइटिस, पेचिस किससे जनित रोग होते हैं? ये सभी जो रोग होते हैं ये किससे जनित होते हैं? तो हमारे सामने ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए वायु जनित रोग, ऑप्शन बी पानी से पैदा होने वाले रोग, ऑप्शन सी यौन रोग या फिर ऑप्शन डी पशु जनित रोग। दोस्तों ये किससे जनित रोग होते हैं? अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करके आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों जान लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पानी से पैदा होने वाले रोग, जैसे हैजा हो गया, टाइफाइड जिसे हम आंत्रज्वर भी बोलते हैं, हैजा, टाइफाइड, हेपेटाइटिस, पेचिस, ये सभी पानी से पैदा होने वाले रोग होते हैं। ये पानी से कैसे पैदा होते हैं? जैसे हम कोई भी अशुद्ध पानी, खराब पानी होता है उसे हम पी लेते हैं, या फिर किसी अशुद्ध पानी के संक्रमण में हम आ जाते हैं, उन सभी से यह रोग हमारे शरीर में पैदा होते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में सभी प्रकार की पीडीएफ, वीडियोज और जो भी न्यूज होती है आपके ट्रेडमैन सफाई कर्मचारी से रिलेटेड, सीआरपी का जो रिटन एग्जाम है उससे रिलेटेड कोई भी जानकारी होती है वो सभी जानकारी आपको सबसे पहले वहाँ पर उपलब्ध करा दी जाती है। तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एड्स उपदंश किसके जनित रोग हैं? जो हमारे ये रोग हैं जैसे एड्स हो गया, उपदंश हो गया, ये दोनों किससे जनित रोग होते हैं? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए वायुजनित, ऑप्शन बी है पानी से पैदा होने वाले रोग, ऑप्शन सी है यौन रोग, या फिर ऑप्शन डी पशु जनित रोग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देखते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, जो हमारा एड्स और उपदंश रोग जनित होते हैं ये हमारे यौन रोग संबंधी रोग होते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी विशिष्ट रोग के प्रति प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए शरीर में टीका लगाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो दोस्तों क्या कहलाती है देख लेते हैं हमारे ऑप्शंस। ऑप्शन ए है प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन बी है टीकाकरण, ऑप्शन सी है क्षीणन, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किसी भी विशिष्ट रोग के प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए जो टीका लगाया जाता है उसको हम टीकाकरण या फिर इंग्लिश में हम उसे वैक्सीनेशन बोल सकते हैं। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, लुई पाश्चर द्वारा विकसित पहला टीका किस बीमारी के लिए था? जो हमारे लुई पाश्चर थे उन्होंने जो पहले टीके की खोज की थी वो किसके, किस बीमारी के टीके की खोज की थी? तो हमारे सामने ऑप्शन है, option A pox virus, option B है हेपेटाइटिस वायरस, ऑप्शन सी है रेबीज वायरस, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है कि लुई पाश्चर ने सबसे पहले किस टीके की खोज की थी, तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लुई पाश्चर ने विकसित सबसे पहले जो टीके की खोज की थी वो रेबीज वायरस के टीके की खोज की थी। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, एक टीका हो सकता है, तो क्या हो सकता है एक टीका? तो हमारे सामने ऑप्शन है, ऑप्शन ए एक एंटीजेनिक प्रोटीन, ऑप्शन बी है कमजोर रोगजनक, ऑप्शन सी है जीवित क्षीण रोगजनक, या फिर ऑप्शन डी यह है सभी। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यह सभी। एक टीका क्या हो सकता है? तो एक टीका इन सभी के रूप में हो सकता है। जो हमारा टीका है वो एंटीजेनिक प्रोटीन भी हो सकता है, कमज़ोर रोगजनक भी हो सकता है और जीवित क्षीण रोगजनक भी हो सकता है। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, संक्रमण के इलाज के लिए एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है, तो कैसे किया जाता है? हमारे सामने ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए विष, ऑप्शन बी है टीरिया, ऑप्शन सी है सभी सूक्ष्मजीव, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर आपको पता है तो इसका राइट आंसर आप टिक करें और इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़ी गलती हो गई थी, जो हमारा ऑप्शन बी है वो टीरिया नहीं बैक्टीरिया था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बैक्टीरिया। संक्रमण के इलाज के लिए जो एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है वो बैक्टीरिया में किया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन अभी तक नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लें। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया है, आप वहाँ से भी उस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।